वीकेंड पे हम गए थे मूवी देखने के लिए और वहाँ रियांश को दिख गया McDonald's और वो ज़िद करने लगा कि अब मुझे BURGER और FRENCH FRIES तो खाने ही है। और मैंने उसे प्रॉमिस किया कि चलो यहाँ नहीं खाएंगे, मैं घर पे आपके लिए बनाऊंगी। तो प्रॉमिस तो पूरा करना पड़ेगा। तो बस रियांश के लिए आज बन रहा है BURGER एंड FRENCH FRIES। खैर रियांश क्या, सभी खाएंगे और इन्जॉय करेंगे। उसके लिए सबसे पहला काम तो मैंने ये किया कि हंग कर्ड बनने के लिए रख दिया है। तो एक मलमल के कपड़े में खूब सारा दही डाल दिया है, गाढ़ा दही, और इसे हम दबा के रख देंगे ताकि इसका पूरा पानी निकल जाए। अब ले लिए हैं मैंने आलू, बड़े साइज़ वाले ले लिए हैं, तीन चार आलू ले लिए हैं और अब इन्हें हम कट कर लेंगे बिल्कुल वैसे ही फ्रेंच फ्राई स्टाइल में। तो उससे मैंने यहाँ पर कट कर लिया, देखिए, क्योंकि ये जो आलू है थोड़े प्रिसीशन के साथ कट करने होते हैं तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है इन्हें कट करने में। अदरवाइज़ आप वेजेस के रूप में भी इन्हें बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए FRENCH FRIES हमारे सारे ही यहाँ पर कट गए हैं। अब इन्हें ना मैं पानी में डाल के रख दूंगी करीबन पाँच से दस मिनट के लिए, ताकि ना आलू में जितना भी स्टार्च है आलू अपना स्टार्च सारा छोड़ दे। खैर ये तो पॉसिबल नहीं है कि आलू अपना सारा ही स्टार्च छोड़ देंगे, लेकिन हाँ कुछ प्रतिशत तक थोड़ा कम हो जाएगा। चलिए तब तक हम BURGER के लिए पैटीज़ तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने सब्जियाँ ले ली हैं, तो गाजर ले ली है मैंने, साथ में मैंने बीन्स भी ले ली है, जितनी थी घर में उतनी सारी ले ली है, और प्याज भी ले ली है। सारी ही चीज़ों को ना रफली चॉप करके मैं यहाँ पर चॉपर में ही डाल रही हूँ। इसमें हम इन्हें महीन चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो अगर मन है चॉपिंग का तो बस एक शार्प नाइफ और चॉपिंग बोर्ड ले लीजिए और मस्त एंजॉय कीजिए चॉपिंग करते टाइम। चलिए यहाँ पर तो मैंने यहाँ पर चॉपर में इसे चॉप कर लिया है, बिल्कुल महीन कर लिए, ज़्यादा बड़ी-बड़ी नहीं रखी है। साथ में हमें चाहिए लहसुन, तो मैंने सोचा लहसुन चलो हाथों से चॉप कर लेते हैं, तो इसे मैंने बिल्कुल महीन हाथों से ही चॉप कर लिया है। अब एक कढ़ाई ले लीजिए, इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच तेल, और तेल जब गर्म हो जाएगा तो मैंने डाला है जीरा और साथ में लहसुन बहुत सारा। लहसुन हल्का सा गोल्डन ब्राउन हुआ था तो इसमें मैंने सारी ही सब्जियां डाल दी हैं। सब्जियों को हमें हल्का सौटे कर लेना है, ज़रूरी नहीं है कि आपको इसे पूरा पकाना है, इसका क्रंच हमें बरकरार रखना है। जस्ट लाइक कि थोड़ा सा इसमें पका पका वाला टेक्सचर आ जाए, बिल्कुल कच्चा भी अच्छा नहीं लगेगा ना टिक्की में। जब तक सब्जियां हमारी हो रही थी तो आलू मैंने उबाल के रख दिए थे पहले ही, तो वो मैं यहाँ पर ग्रेट कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो हम आलू टिक्की बनाने वाले हैं उसमें हमें आलू के पीसेस नहीं चाहिए, तो बिल्कुल ग्रेट कर रही हूँ। आप ना हाथों से भी क्रश करके ऐसे ही डाल सकते हैं। देखिए सब्जियां हो गई हैं तो बस जाएंगे थोड़े से मसाले, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, आमचूर पाउडर और सौंफ को मैं पीस के रख लेती हूँ, तो सौंफ का पाउडर भी मैंने डाल दिया है। साथ में गए यहाँ पर ग्रेटेड आलू। अब बस सारी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे, मिक्स मिक्स मिक्स।
थोड़ा ना अच्छे तरीके से मैश करते हुए मिक्स करेंगे तो बहुत सही रहता है। और एक बाइंडिंग के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ वो है ब्रेड क्रम्स। तो दो से तीन ब्रेड को आप ग्राइंड कर लीजिए, वो यहाँ पर आपको जितना ज़रूरत हो वो यूज़ कर सकते हैं। साथ में स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। अब बस सारी ही चीज़ों को इस तरीके से मैशर से मैश करना है, बिल्कुल एक जैसा हो जाना चाहिए, आटे जैसा हो जाना चाहिए। तो आपकी जो टिक्की है वो बिल्कुल मैकडी स्टाइल बनकर तैयार होंगी। बस फाइनली मैंने ऊपर से डाल दी है बारीक कट की हुई हरी धनिया पत्ती और ये हमारी टिक्की का जो मिक्सचर है वो बिल्कुल रेडी है। इसे मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ ताकि ये ठंडा हो जाए जल्दी से, और जैसे ही ठंडा होगा वैसे ही इन्हें हम शेप देंगे टिक्की के। अब क्योंकि मेरे को लग रहा था टाइम कम है और जल्दी चाहिए हमें टिक्की, तो इसे ना मैंने फ्रिज में रख दी थी ठंडी होने के लिए। आप बाहर ही ठंडा कर सकते हैं। तब तक देखिए जो हमने FRENCH FRIES के लिए आलू रखे थे ना, वो भी अब रेडी है नेक्स्ट स्टेप में जाने के लिए। तो बस उन्हें पानी से निकाल के हमें सुखाना है, उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। और कोशिश कीजिएगा जो पानी आप लेंगे वो बिल्कुल चिल्ड पानी होगा ना, तो ये जो FRENCH FRIES के जो आलू हैं वो अच्छे स्टिफ हो जाते हैं, तो फिर FRENCH FRIES बहुत ही अच्छे क्रिस्पी बनते हैं। आलू को बिल्कुल अच्छी तरीके से सुखा लिया है, फिर एक इसे मैंने प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हमें चाहिए कॉर्नफ्लावर, आप अरारोट भी ले सकते हैं। तीन से चार चम्मच या जितनी आपको आवश्यकता पड़े उतना आपको ले लेना है और सारे ही FRENCH FRIES को अच्छी तरीके से आपको कॉर्नफ्लोर से कोट कर देना है। मैंने तो बिल्कुल अच्छी तरीके से उनकी मसाज कर दी है कॉर्नफ्लावर से और बस एक छन्नी में डाला है ताकि जितना एक्सेस कॉर्नफ्लावर है उसे मैं हटा दूँ, क्योंकि ज़्यादा भी कॉर्नफ्लावर रहेगा ना FRENCH FRIES में तो वो ना अजीब से चिड्डे चिड्डे बनते हैं, उसे को क्या आप लोग कहते हैं, एड़े एड़े बनते हैं, मज़ेदार नहीं लगते हैं। <laughs> तो इसीलिए ना एक छन्नी में मैंने इसको डाल दिया है, जितना भी एक्सेस कॉर्नफ्लावर है वो निकाल दिया और इसे एक मैं प्लेट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। देखिए FRENCH FRIES बिल्कुल तैयार है अब बनाने के लिए। अभी FRENCH FRIES को रखते हैं साइड में। अभी जो कॉर्नफ्लावर हमने निकाला था ना, जिसमें हमने FRENCH FRIES को कोट किया था, वो फेंकना नहीं है, वो एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। साथ में इसमें मैंने दो से तीन चम्मच मैदा भी डाला है और थोड़ा सा नमक डाला है और पानी डाल के इसकी हम स्लरी तैयार करेंगे। ज़्यादा पतली भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होना चाहिए। और साथ में हमें चाहिए होंगे थोड़े से और ब्रेड क्रम्स, तो वो भी मैंने एक बाउल में निकाल लिए हैं। चलिए तैयारी हो गई है। अब होपफुली पेटीज़ का जो मिक्सचर हमने बनाया था वो भी ठंडा हो गया होगा, तो फ्रिज से उसे भी हम निकाल लेते हैं। अब बारी है टिक्की बनाने की। तो सबसे पहले तो ना मैं सारे ही मिक्सचर में से जितनी टिक्कियाँ बन रही हैं उनके गोल गोल बना के रख ले रही हूँ, तो एक आइडिया लग जाएगा, फिर एक साथ हम स्लरी में अपने हाथ डिप करेंगे।
तो इतने मिक्सचर में ना यहाँ पे मेरी आठ टिक्की बनकर तैयार हुई है। खैर आठ टिक्की आज तो कंज्यूम होंगी नहीं, तो देखते जाइए इसे हम प्रिजर्व कैसे करेंगे। तो देखिए मैंने टिक्की को शेप दिया है और शेप कैसा देना है, आप अपना BURGER का बन उठा लीजिए और फिर देखिए कि जो टिक्की है उसका जो साइज़ है वो BURGER बन से थोड़ा छोटा होना चाहिए और फिर टिक्की को शेप दे लीजिए। और अब आपको क्या करना है, टिक्की को डिप करना है स्लरी में, दोनों तरफ से स्लरी से कोट करना है और फिर उसे हम ब्रेड क्रम्ब से कोट कर देंगे। ये देखिए एक टिक्की मैंने बना ली है। इसी तरीके से हम सारी ही टिक्की बनाकर तैयार करेंगे और कोशिश कीजिएगा जितना एक्सेस ब्रेड क्रम्स आप निकाल सके वो निकाल लें। ये देखिए यहाँ पर हमारी टिक्की रेडी है। अब आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं आज इन्हें एयर फ्रायर में बेक करने वाली हूँ, तो एयर फ्रायर में तो एक बार में चार ही जाएँगे और आज हमें चार ही चाहिए। तीन हम लोग हैं और एक है हमारा पड़ोसी गुग्गू। तो यहाँ पर मैंने एयर फ्रायर में डाल दिए हैं अपनी टिक्कीज़ को 20 मिनट के लिए। 180 डिग्री सेंटीग्रेड मैंने टेम्परेचर सेट कर दिया है। अब बची है बाकी की टिक्की, तो उसे हमें कैसे लेना है, तो मैंने यहाँ पर ऑडी का इको बेक ले लिया है और उसे मैं पीसेस में कट कर रही हूँ। और एक आप डब्बा ले लीजिए। अब लेयर बाय लेयर आपको यहाँ पर टिक्की रखनी है और हर टिक्की के बीच में ऑडी का इको बेक लगा दीजिए। फिर डब्बे को बंद करके आप फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं और ये आप एक हफ्ते तक फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। नॉर्मल फ्रिज में स्टोर नहीं कीजिएगा। तो जब भी आपको बनाना है बस निकालिए। डीप फ्राई करना चाहते हैं तो डीप फ्राई कर लीजिए, एयर फ्राई करना है तो एयर फ्राई करके बच्चों को आप कभी भी दे सकते हैं। इवन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं, सैंडविच जैसा भी बना सकते हैं, उन्हें अच्छा लगेगा। जो हमने हंग कर्ड बनने के लिए रखा था ना वो बिल्कुल तैयार है। एक बोल में मैंने ट्रांसफ़र किया है, साथ में ले लिया है केचप, चिली फ्लेक्स, थोड़े से ओरिगैनो। आप पार्सले भी ले सकते हैं, आप अपने मनपसंद हर्ब्स ले सकते हैं, पेरी पेरी मसाला भी ले सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाल दिया है और अगर स्वाद को बैलेंस करना चाहते हैं तो थोड़ी सी चीनी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर हंग कर्ड इसलिए यूज़ किया है क्योंकि मैं मेयोनीज़ नहीं यूज़ करना चाहती थी। आप चाहें तो मेयोनीज़ में भी सेम प्रोसेस कर सकते हैं, हंग कर्ड को हटा दीजिएगा। और ये हमारी जो सॉस है BURGER के लिए वो बिल्कुल रेडी है। I know colour ज़्यादा डार्क नहीं है क्योंकि मैंने केचप थोड़ा कम डाला है, आप केचप थोड़ा और डाल सकते हैं। पॉपकॉर्न भी ले लिए हैं क्योंकि आज बिल्कुल पार्टी मोड ऑन हो गया है। तेल गरम हुआ था तो उसमें मैंने FRENCH FRIES डाल दिए हैं। यहाँ पर हमें फ्राइज़ को पूरा कुक नहीं करना है, सिर्फ 60% कुक करना है, बाकी हम दूसरी प्रोसेस से कुक करेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट बैच की कुकिंग हो गई है तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। एक छन्नी में ही निकालूंगी, प्लेट में मत निकालिएगा। प्लेट में निकालने से जो फ्राइज़ हैं वो बहुत जल्दी सौगी हो जाते हैं। छन्नी में निकालते हैं ना तो ऊपर नीचे हर जगह से हवा लगती रहती है तो वो सौगी नहीं होते हैं।
तो चलिए ये तो मैंने निकाल लिए हैं। हमने BURGER की टिक्की को एयर फ्रायर में रखा था बनने के लिए, वो भी हो गई है। तो चलिए वो भी हम निकाल लेते हैं। बहुत अच्छी क्रिस्पी बनी है, देखिए बिना फ्राई किए इतनी अच्छी टिक्की बन गई है। अब जो हमने FRENCH FRIES को 60% कुक किया था ना, उसे मैं एयर फ्रायर में डाल रही हूँ और इसे हम बाकी 10 मिनट्स के लिए और कुक कर लेंगे। आपको बिल्कुल वो रूखा सूखा वाला फीलिंग भी नहीं आता है और जो तेल एब्जॉर्ब किया हुआ था ना फ्राइज़ ने, एयर फ्रायर ना वो तेल को थोड़ा सा रिमूव कर देता है। तो ये बहुत अच्छी बात लगती है मुझे एयर फ्रायर की। जब तक फ्राइज़ हमारे हो रहे हैं तब तक चलिए और चलिए अब असेंबल कर लेते हैं। जो हमने सॉस बनाई है हंग कर्ड एंड केचप की, वो लगाएँगे, लेटस लगाएँगे और साथ में हम रखेंगे अपनी टिक्की और यहाँ पर गया दूसरा हमारा बन का पीस। और ये हमारा BURGER बिल्कुल रेडी है। बहुत ही इजी पीजी है। आप इसमें अपने मनपसंद कोई भी सब्जियाँ ऐड करना चाहते हैं तो वो ऐड कर सकते हैं। मैंने आज नहीं ऐड किया है। तो ये देखिए ये हमारे बर्गर्स बन के बिल्कुल रेडी है। रियांश को तो बहुत अच्छे लगे थे। और ये देखिए फ्राइज़ भी यहाँ पर हमारे हो गए हैं। अब बारी है इनमें नमक डालने की, क्योंकि अभी स्वाद तो आया नहीं है ना, नमक से ही आएगा। तो बस स्वाद डाल दिया। आप इसमें पेरी पेरी मसाला भी डाल सकते हैं, आप चाहे तो काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। बस मिक्स किया है और देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं। इसे निकाल लेते हैं हम एक सर्विंग बाउल में। और ये देखिए पार्टी के लिए सारी तैयारियाँ हो गई, केचप रख लिया है, क्रैनबेरी जूस भी निकाल लिया है। और कैसा लग रहा है हमारा ये पार्टी प्लेटर ज़रूर बताइएगा। चलिए अब इसे हम एंजॉय करेंगे। और रियांश तो आज बहुत ज़्यादा खुश है कि कल उसने बोला था कि मुझे खाना है McDonald's का फ्राइज़ एंड BURGER, और आज मम्मा ने घर में बना दिया है, प्रॉमिस पूरा किया है। मैं कोशिश करती हूँ या तो प्रॉमिस ना करूँ, और अगर प्रॉमिस कर रही हूँ तो वो ज़रूर पूरा करूँ, तभी बच्चे आप पर ट्रस्ट कर पाते हैं और नेक्स्ट टाइम आपकी बात सुनने के लिए रेडी होते हैं। और बच्चों का मन तो करता ही है बाहर का खाने का, तो मैं कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा बाहर का ना खिला के वही चीज़ घर में बनाकर फिर रियांश की फरमाइश पूरी कर दूँ। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। एंजॉय।